हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक नए वीडियो में, जिसमें बात करने वाले हैं coastguard एक 2023 बैच navik db gd यांत्रिक। आपको पता होगा कि नवंबर में एग्जाम है, आपका नवंबर में एग्जाम कराया जा रहा है। फुल mock test है ये सामान्य विज्ञान का। ऑलरेडी दो वीडियो इसका मिल चुका है, मतलब कि mock test नंबर वन और टू। अगर आपने नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट बना हुआ है, ज़रूर जाके देख लीजिए, बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है आपके लिए। और सामान्य विज्ञान का ये पार्ट थ्री डिस्कस करेंगे, मतलब mock test नंबर तीन। यहाँ पे भारतीय तटरक्षक सेक्शन वन navik gd के लिए आप तैयारी करें या फिर डीबी की तैयारी करें या फिर यांत्रिक है, सभी के लिए ये इंपॉर्टेंट है। आपकी बार coastguard पार करने वाले हैं, तो फटाफट अगर चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन के बटन को प्रेस कर लीजिए। अगर आपका सपना ही coastguard है तो अदरवाइज स्किप करके जा सकते हैं। और इसमें थर्टी फाइव पेपर्स है, इसमें थर्टी फाइव पेपर्स है। अगर आपका सपोर्ट रहा तो एक दिन में दो दो mock test हम लगा देंगे, बट आपका सपोर्ट रहना ज़रूरी है। ओके, तो चलिए आगे बढ़ते हैं एंड वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और इसका पीडीएफ आपको मिलेगा व्हाट्सएप पे, जो बैच में जुड़े हैं उनको फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेगा, अदरवाइज़ आपको नोट करना होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं एंड व्हाट्सएप का नंबर दे रखा है, वहाँ पे भी मैसेज कर सकते हैं, कोई डाउट हो, क्वेश्चन हो, क्वेरी हो, कमेंट सेक्शन में भी आस्क कर सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन को। इसमें डिस्कस करने वाले हैं practice set three, practice set भाग फोर, मतलब कि सामान्य विज्ञान, जिसे साइंस कह सकते हैं आप, मतलब कि साइंस ही है। बहुत से बच्चे कंफ्यूज होंगे, इंग्लिश वाले बच्चे। तो ओजोन का रासायनिक सूत्र क्या होता है आपको बताना है। ऑप्शन ए में दिया है O Z, option O two and O three O four, ये हाँ ओ जेड ही है, O two O three O four. आपको बताना है कि ओजोन का रासायनिक सूत्र होता क्या है। चलिए देखते हैं सबसे पहले कौन बताता है ओजोन का रासायनिक सूत्र। तो दोस्तों ओजोन का जो रासायनिक सूत्र होता है वो होता है क्या चीज़, ओ थ्री, जो कि ऑप्शन सी में आपका राइट हो जाएगा, option C is the right option. चलते हैं क्वेश्चन नंबर टू। यहाँ पे थर्टी वन थर्टी टू लिखा है, इसका मतलब ये नहीं है कि आपको यहाँ से नोट करना है, आपको ये, ये वाला साइड वाला हटा देना है और एक दो स्टार्ट करना है, राइट। तो दो नंबर क्वेश्चन है, टू नंबर क्वेश्चन, सूखे हुए किशमिश, किशमिश पानी में डालने पर फूल जाते हैं, यह दर्शाता है कि, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भाई साहब, ये क्वेश्चन आपके लिए मतलब कि मेरे ख्याल से ये हंड्रेड परसेंट कोई भी नहीं बताने वाला, मतलब कोई भी नहीं बताने वाला है ये क्वेश्चन, हंड्रेड परसेंट सबका गलत होगा। सूखे हुए किशमिश पानी में डालने पर फूल जाते हैं, यह दर्शाता है कि ऑप्शन है बाह्य विलयन अल्प पर परासारी है, बाह्य विलयन अति परासरी है, और सी में दिया है बाह्य विलयन सम परासरी है, और डी में दिया है किशमिश की सतह अपराग में होती है। तो आपको बताना है कि दो नंबर क्वेश्चन का आंसर क्या होता है। सूखे हुए किशमिश पानी में डालने पर फूल जाते हैं, क्यों फूल जाते हैं, और यही दर्शाता है कि यह बाह्य विलयन क्या होगा, अति परा सारी है, जो कि ऑप्शन बी आपका राइट हो जाएगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड पे, और क्वेश्चन नंबर थर्ड में दिया है, क्वेश्चन नंबर थ्री में दिया है डेसिबल एक डैश डैश होता है। क्या होता है डेसिबल? ध्वनि यंत्र है, ध्वनि का एक स्वर है, ध्वनि के स्तर का मापक है, या फिर ध्वनि की तरंग दैर्ध्य है। तो डेसिबल क्या है भाई साहब, जल्दी से बता दीजिए क्वेश्चन नंबर थ्री, और देखते हैं सबसे पहले क्या आंसर आता है सबका, मतलब कि ओके। तो डेसिबल एक क्या है? ध्वनि के स्तर का मापक है, जो कि ऑप्शन सी आपका राइट हो जाएगा। तो सभी लोग आंसर जरूर कीजिए, गलत या सही, निगेटिव मार्किंग है नहीं है तो आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर फोर पे चलते हैं और नोट जरूर करते चलिएगा भाई साहब। ये पैंतीस क्वेश्चन, पैंतीस पेपर है तो पैंतीस दहा के समझ सकते हैं, साढ़े तीन सौ क्वेश्चन ये हो जाएंगे। और आपका सपोर्ट रहा तो एक दिन में दो दो क्वेश्चन, मतलब कि दो दो प्रैक्टिस सेट कराने लगेंगे तो सात सौ, मतलब कि कुल आपको हज़ार प्लस ही क्वेश्चन आपको कराएंगे साइंस से रिगार्डिंग। ओके, तो आपको टेंशन नहीं लेना। तापमान पर सेंटीग्रेड और फ़ारेनहाइट का मान एक समान होता है कब? मतलब कि तापमान पर, मतलब सेंटीग्रेड का भी और फ़ारेनहाइट का भी जो मान होता है एकदम समान होता है, वो किस पे होता है? सैंतीस डिग्री पे होता है, 98.6 डिग्री पे, या फिर 273 डिग्री, या फिर minus forty degree, thirty seven degree, ninety eight point six degree, thirty two seventy three degree या माइनस फोर्टी डिग्री। तो किस पे होता है? तापमान पर सेंटीग्रेड और फ़ारेनहाइट का मान एक समान होता है, कब होता है? क्वेश्चन नंबर फोर है। देखते हैं सबसे पहले कौन बताता है। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार आया है नेवी में और अब की बार Coastguard में बारी है। माइनस फोर्टी डिग्री इसका राइट आंसर हो जाएगा। और माइनस फोर्टी डिग्री पे सेंटीग्रेड और फ़ारेनहाइट का तापमान जो होता है एक समान होता है। चलते हैं क्वेश्चन नंबर, क्वेश्चन नंबर चलते हैं फाइव पे, राइट। क्वेश्चन नंबर कितने पे? फाइव पे। तो नोट करिए। एंड चुंबकीय क्षेत्र डैश डैश है, तो चुंबकीय क्षेत्र क्या है? सदिश राशि है, अदिश राशि है, अदिश के साथ साथ सदिश, ना तो अदिश और ना ही सदिश। अब बताइए क्या होगा आंसर? ना ही अदिश है, ना ही सदिश है, कि सदिश है कि अदिश है, कि अदिश के साथ साथ सदिश भी है, ना तो सदिश है ना ही अदिश है। कंफ्यूजन है, फटाफट बताइए। देखते हैं सबसे पहले कौन बताता है क्वेश्चन नंबर फाइव। ओके, कौन बताएगा? तो चुंबकीय क्षेत्र जो है वो आपका क्या है? चुंबकीय क्षेत्र इलेक्ट्रिक, इलेक्ट्रिक फील्ड मतलब कि क्या है, फिर क्या है जल्दी बताइए। तो ये है सदिश राशि है, सदिश राशि है। चलते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स पे, राइट। क्वेश्चन नंबर सिक्स में जो दिया है, दिया है निम्न में से, निम्न में से क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या है? निम्न में से किस उत्प्रेरक की उपस्थिति में प्रकाश संश्लेषण होता है? मतलब किस उत्प्रेरक की उपस्थिति में प्रकाश संश्लेषण की जो प्रक्रिया होती है, क्रिया होती है, वो होती है, अदरवाइज नहीं होती है। तो हरे पौधों की पत्ती में उपस्थित क्लोरोफिल, क्या अगर हरे पौधों में की पत्ती जो होती है उसमें क्लोरोफिल रहता है, उसी की उपस्थिति के कारण प्रकाश संश्लेषण होता है।
या फिर बी में दिया गया है मृदा जल से, मतलब कि मृदा जल समझते हैं। उसके बाद सी में दिया है सूर्य से प्रकाश ऊर्जा, सूर्य से जो प्रकाश ऊर्जा ग्रहण होता है उससे प्रकाश संश्लेषण की क्रिया उसके बिना नहीं हो सकती। ऑप्शन डी में दिया है कार्बन डाइऑक्साइड के उपस्थिति में प्रकाश संश्लेषण होता है। तो सिक्स का जो आंसर होगा फटाफट बताइए, देखते हैं सबसे पहले कौन बताता है। तो सिक्स का जो आंसर है वो क्या होगा, क्या होगा, क्या होगा? तो हरे पौधों की पत्ती में उपस्थित क्लोरोफिल के कारण जो होता है प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया यहाँ पे होता है। उत्प्रेरक की के उपस्थिति में किसके, हरे पौधों की पत्ती में उपस्थित क्लोरोफिल की उपस्थिति में प्रकाश संश्लेषण होता है। चलते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन पे, और क्वेश्चन नंबर सेवन इंपॉर्टेंट है। निम्न में से कौन सा ऊर्जा के नवीकरणीय स्रोत का उदाहरण है? नवीकरणीय स्रोत का उदाहरण है, बताना है। देखते हैं सबसे पहले कौन बताता है कौन सा ऊर्जा के नवीकरणीय स्रोत का उदाहरण है। ऑप्शन ए में दिया है कोयला, ऑप्शन बी में दिया है पेड़, ऑप्शन सी में दिया है पेट्रोलियम, ऑप्शन बी डी में दिया है सौर ऊर्जा। तो क्या होगा देखते हैं सबसे पहले कौन बताए, फटाफट आंसर कीजिए। आपको स्कोर करते चलना है कि इसका ये आंसर होगा। आप सैंतीस डाल सकते हैं या फिर जैसे यहाँ पे भी डाल सकते हैं सेवन का ए, सेवन का बी, सी, डी, जो भी आपका आंसर है सही। और लास्ट में आप लोग ज़रूर बताइएगा कि मेरे दस में से कितने सही हुए, आठ सही हुए, पाँच सही हुए, आठ नौ सही हो रहे हैं तो ठीक है, और दस ठीक हो रहे हैं भाई साहब हर प्रैक्टिस सेट में, तो समझिए आपका बल्ले बल्ले है अब की बार। ओके, और नहीं हो रहा है तो इसको नोट करते चलना है क्योंकि एग्जाम तक सबको याद कर लेना है, राइट। तो सैंतीस का जो आंसर हो जाएगा क्या होगा बताइए, देखते हैं। और अभी तक आंसर नहीं आया क्या? आ रहा है, चलिए तो सैंतीस का आंसर मैं बता देता हूँ। राइट आंसर जो हो जाएगा वो होगा सौर ऊर्जा। नवीकरणीय स्रोत क्या है? सौर ऊर्जा है, राइट, सौर ऊर्जा, जो डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर एट पे। क्वेश्चन नंबर एट जो दिया गया है वो यहाँ पे दिया है रासायनिक ऊर्जा यांत्रिक ऊर्जा में परिवर्तित होता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। रासायनिक ऊर्जा मतलब कि केमिकल एनर्जी चेंज इनटू किसमें, यांत्रिक ऊर्जा में परिवर्तित होता है। ओके, यांत्रिक ऊर्जा में क्या, रासायनिक ऊर्जा यांत्रिक ऊर्जा में परिवर्तित होता है। ऑप्शन ए में दिया है डायनेमो से, ऑप्शन बी में दिया है विद्युत मोटर से, ऑप्शन सी में दिया है विद्युत सेल में, ऑप्शन डी दिया है मानव शरीर में। जो रासायनिक ऊर्जा है वो यांत्रिक ऊर्जा में परिवर्तित हो जाता है, कब होता है? डायनेमो से होता है, विद्युत मोटर में होता है, या फिर विद्युत सेल में होता है, या फिर मानव शरीर में मतलब होता है। तो आपको बताना है एट का आंसर क्या होगा। तो मैं बता दूं जो रासायनिक ऊर्जा हो यांत्रिक ऊर्जा में परिवर्तित होता है, कब होता है? मानव शरीर में। तो डी आपका राइट आंसर हो जाएगा एट नंबर क्वेश्चन का। चलते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन पे, राइट, क्वेश्चन नंबर नाइन पे चलते हैं। और क्वेश्चन नंबर नाइन है पी वी इक्वल टू स्थिरांक डैश डैश कहलाता है, क्या कहलाता है?
तो जी ये कहलाता है, क्या कहलाता है, किसका नियम है? स्नेल का नियम है, पी वी इक्वल टू स्थिरांक, बॉयल का नियम है, पी वी इक्वल टू स्थिरांक, या फिर न्यूटन का नियम है, या फिर ओम का नियम है। तो आपको बताना है कि किस चीज़ का ये नियम कहलाता है, पी वी इक्वल टू स्थिरांक, किसका नियम, स्नेल, बॉयल, न्यूटन, ओम। देखते हैं सबसे पहले राइट आंसर कौन देता है। तो ये मैं बता दूं, पी वी इक्वल टू स्थिरांक जो नियम है वो किस चीज़ का कहलाता है, तो बॉयल का नियम कहलाता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, चाहे वो डीबी के सेक्शन वन की बात कर ले, सेक्शन टू, दोनों ही सेक्शन वन के लिए भी और सेक्शन टू के लिए भी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि सेक्शन टू में भी फिजिक्स आता है और ये फिजिक्स वहाँ पे चिपकेगा, ये कंफर्म है। ओके, तो इम्पॉर्टेंट है सेक्शन वन के लिए भी और सेक्शन टू के लिए भी, तो कोई भी स्किप ना करे। चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी, मतलब कि क्वेश्चन नंबर लास्ट पे आ चुके हैं, टेन नंबर क्वेश्चन पे। ओके, क्वेश्चन नंबर टेन दिया है, सोडियम कार्बोनेट आमतौर पर किस नाम से जाना जाता है? जो सोडियम कार्बोनेट है आमतौर पर किस नाम से जाना जाता है? तो सोडियम कार्बोनेट जो है खाने का सोडा, या फिर धोने का सोडा, या फिर दाहक सोडा, या फिर दाहक पोटास। तो जल्दी से बताइए, देखते हैं सबसे पहले आंसर किसका आता है। हाँ, सोडियम कार्बोनेट आमतौर पर किस नाम से जाना जाता है? खाने का सोडा, धोने का सोडा, दाहक सोडा, या फिर दाहक पोटास। तो मैं आपको बता दूं, ये जो ये सोडियम कार्बोनेट आमतौर पर जाना जाता है किस नाम से जाना जाता है, फटाफट बताइए। तो मैं आपको बता दूं, ये जाना जाता है धोने का सोडा, राइट। यह थे टेन क्वेश्चन, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है मतलब कि आपके लिए, एंड आप लोग ज़रूर इसे नोट कीजिएगा। जो नोट नहीं करना चाहता है बैच में, तो जो ज्वाइन होंगे उनको फ्री ऑफ कॉस्ट पीडीएफ मिल रहा है। ओके, एंड वीडियो को लाइक कर दीजिए। आप लोग जरूर कमेंट सेक्शन में बताइएगा, मैथ का भी प्रैक्टिस सेट स्टार्ट किया जाएगा मैथ का, क्योंकि मैथ भी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा। सेक्शन वन के लिए बात कर रहे हैं, जो अर्थमेटिक का सेक्शन है, राइट। तो ज़रूर आप लोग का सपोर्ट आया, कम से कम फिफ्टी बच्चे अगर लाइव आने के लिए तैयार हैं तो मैं इसको स्टार्ट कर दूंगा। एंड वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। सच में ही सपना है कोस्ट गार्ड में ही जाना है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन के बटन को प्रेस कीजिए, चैनल से जुड़े रहिएगा अगर हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन चाहते हैं। अदरवाइज़ किसी टाइम भी आप स्किप करके जाए तो सिलेक्शन में आपके बाधा आने वाला है, ये फिक्स है। चलिए दोस्तों, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।